नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sapnas home schooling channel में। दोस्तों, आज हम कक्षा 8वीं विषय हिंदी द्वितीय सत्र परीक्षा 2018-19 की ये सराह प्रश्न पत्रिका देख रहे हैं। तो चलो हमें इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न, अ निम्नलिखित परिच्छेद में परिच्छेद पढ़कर सूचना के अनुसार कृतियां कीजिए। तो इस तरह से हमें यहाँ पे एक परिच्छेद दिया गया है। अब इस वीडियो को पॉज कीजिए, इस परिच्छेद को पूरा पढ़ लीजिए। तो चलो आगे देखते हैं। कृति पहली है आकलन। निम्नलिखित विधानों को सही करके लिखिए। टिळक जी ने कहा है कि वह यद्यपि शरीर से जवान है किंतु उत्साह में बूढ़े हैं। दूसरा, आत्मा बूढ़ी जर्जर हो सकती है और नष्ट भी हो सकती है, परंतु शरीर अमर है। तीसरा है उत्तर लिखिए। लोकमान्य टिळक जी द्वारा दिया गया नारा कौन सा नारा है? अगर आप ये परिच्छेद पूरा पढ़कर लिखेंगे तो आप, आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। दूसरी कृति, कृति पूर्ण करो। जन्मसिद्ध अधिकार की भावना की विशेषताएं। अब इसका हमें ये जो तख्ता दिया गया हुआ है इसे हमें कंप्लीट करना है। आगे है शब्द संपदा। निम्नलिखित शब्दों के आगे पर्यायवाची शब्द लिखिए। ब निम्नलिखित शब्दों के लिए शब्द समूह लिखिए। कृति चौथी, स्वमत अभिव्यक्ति, होम रूल पर टिप्पणी लिखिए। अब आगे देखते हैं आगे क्या दिया गया हुआ है। आगे है निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। अब, अब एक बार और आपको इस वीडियो को पॉज करना है और इसको परिच्छेद को पढ़ लेना है। अब हम आगे चलते हैं। कृति एक, आकलन कृति। अ प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए। मनुष्य द्वारा खेती करने पर हुए लाभ। अब इसको लिखना है। आगे है ब कारण लिखिए। मनुष्य को रोज शिकार खेलना पड़ता। आगे मनुष्य पहले लोगों के लिए एक जगह रहना जरूरी नहीं था। कृति दो, आकलन कृति, उचित जानकारी लिखिए। काम का विभाजन इनमें हुआ, किन लोगों में हुआ, इसका उत्तर लिखना है। आगे ब निम्नलिखित विधान सही करके लिखिए। औरत घर में रहकर बच्चों और बूढ़ों की निगरानी करती होगी। दूसरा, इन जानवरों को चराने के लिए खेती की जरूरत थी। कृति तीन, शब्द संपदा। शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए, जैसे कि जानवरों के चरने की जगह कौन सी है, उसका उत्तर लिखना है। आगे देखते हैं। विलोम शब्द लिखिए। अच्छा और आबाद का विलोम शब्द लिखना है। विलोम मतलब विरुद्धार्थी। आगे है परिच्छेद में प्रयुक्त शब्द युग्म लिखिए। उसके आगे देखते हैं। कृति चार, स्वमत अभिव्यक्ति। कृषि क्षेत्र में लिए गए नए नए प्रयोगों से होने वाले लाभ लिखिए। दूसरा, और निम्नलिखित पद्यांश में पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। यहाँ पे हमें पद्य दिया गया हुआ है। पद्य मतलब कविता और गद्य मतलब जो हमें देते हैं परिच्छेद।
आगे है उसका प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए, कवि की अपेक्षाएं। आगे है कृति पूर्ण कीजिए, धरती का आंगन महके। इसका हमें अब यहाँ पे जो तख्त दिया गया हुआ है वो कंप्लीट करना है। आगे है पद्यांश में प्रयुक्त प्राकृतिक संपदा, चार संपदा लिखनी है हमें प्राकृतिक। आगे है पद्यांश में उल्लेखित एक फूल का नाम। इस पद्यांश में जो फूल का नाम दिया गया हुआ है उसका नाम लिखना है। आगे है व्याकरण और भाषा ज्ञान। अब ये पाठ शुरू होता है हमारा भाषा ज्ञान का। मुहावरों का अर्थ लिखकर अपने सार्थ वाक्य में प्रयोग कीजिए। नीचा दिखाना। दूसरा, निम्नलिखित कारक विभक्ति का वाक्यों में प्रयोग कीजिए, ने और में का। तीसरा है अव्ययों का वाक्य में प्रयोग कीजिए, परंतु और दूसरा है के सामने। चौथा, सहायक क्रियाओं का वाक्य में प्रयोग कीजिए, पहला है जाना, दूसरा है खिलाना। पांचवा है संज्ञा के भेद लिखिए, नदी और सीता। आगे विशेषण शब्दों के भेद लिखिए, वह और चार। विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखे, तुम्हारे दाने कहा है और दूसरा है अरे रामू बाप के घोड़े बेचकर सो रहा है। आठ, शब्दों के लिंग पहचान कर लिखिए, कवयित्री और पिता। उसके आगे है शब्दों के वचन बदल कर लिखिए, प्रार्थना कपड़ा। दसवां है उपसर्ग जोड़कर शब्द लिखिए, विवेकी और दूसरा है उत्तर। चौथा है उपयोजित लेखन। पहला है उसमें निम्नलिखित पत्र का प्रारूप तैयार कीजिए। रमा रमेश जैसे ही अब यहाँ पे हमें पत्र का प्रारूप दिया गया हुआ है, इस पे हमें एक पत्र लिखना है। और दूसरा है कि निम्नलिखित प्रत्येक रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखिए। अब यहाँ पे हमें कहानी भी दिए गए हुए हैं। उसके आगे क्या है देखते चलो। अब आप इस वीडियो को पॉज करो और इस कहानी को देख लो। अब चलो आगे देखते हैं। तीसरा है निम्नलिखित वाक्यों का हिंदी में अनुवाद कीजिए। अंधश्रद्धेने आपल्या देशाचा घात केला है। इस तरह से हमें चार वाक्य दिए गए हुए हैं मराठी में, उसे हमें हिंदी में अनुवाद करना है। अथवा यहाँ पे जो परिचय दिया गया हुआ है उसे पढ़कर उस पर पांच प्रश्न तैयार करो जिसके उत्तर एक एक वाक्य में इस परिच्छेद में ही हो। तो इस तरह से हमारा वीडियो यहीं पे रुकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।